पड़े देखे विलेजगोड लोग हैं उनको पता है के सही चीज क्या और गल्चीज क्या है तो उसका वो कही नहीं के मादेम से जवाब देंगे भी अगर आपको कहीं में कुछ होता है चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्मेंट हो वहाँ आपका फ्री ओफ कोस इलाज रास्तान के अंदर अगर इस तरह की पॉलिसी बना दी जाए कि जैनरिक दवाई इंप्लिमेंट हो जाए पूरे भारत के अंदर तो जो यह बिजनस कर रही है सारा फार्मा काम्पनिया जो डॉक्टर मजबूर है नमस्काराद आप जैनसातियों मैं हूं महताब खान और आप देख रहे हैं जस्टिस टीवी इंडिया और आज हम बात करेंगे 2024 की जो की कनाट प्लेस में हम मौजूद है दिली का दिल कलाया जाता है आईए हम जनता से बात करेंगे किया मूड है उनका 2024 के लिए महा गटबंदन के रूप में राहूल गांदी के नितरुत में पीम कैंडिड भी वो ये होने वाला है नहीं आप करें राहूल गांदी पीम के रूप में उनकी तो सदेस्टा भी रत कर दी गई है तो कहा से सूरस से अपील कर लिये थे वो जल्दी बाजी में हुआ था अभी उस पर आल्रेडी काम शुरुवात हो चुका है आप कह रहे हैं कि आने वाले समय में बदला होगा अगर मुदी सरकार तो बहुत अच्छा काम कर रही है कौन सी अच्छी काम कर रही है 700 किसान के खुरुबान होने के बाद तीन बिल वापस लिया था धाई लाग करवड रुपे भारत का सरकार ने एक ही बंदे को लोन दे चुका है वो बंदे का नाम है गौतम अध्वानी उसमें भारत का सरकार का पैसा कुछ भी नहीं फसा है पब्लीक का पैसा फसा है उस पे जाच करने के लिए एक भी एजनसी आँख उटा के आँख उटा के नहीं देख रही है भारत की सरकार इसी कमजोर और क्या हो सकता है देखे मैं आपको बीच में रोकना चाहूंगा वो तो कहते हैं कि हम गरिब का हक दिला रहे हैं गरिब को हक मिल रहा है आज राशन पूरी तरह से मिल रहा है पहले सरकारों में राशन पूरा नहीं मिलता था तो आप क्या कहेंगे सार मैं इसी सीपी में बैट के आपको एक बात बता रहा हूं भारत देश में सुपसी गरीब देश भारत देश हो चुका है ये आकडे मेरे पास है इंटरनेशनल में भारत ये गरीब देश बन चुका है अभी तक कोन सा भारत का चैनल भी किसको नहीं ले रहा है क्यों तो ये बात को दफना गिया है इसी पकड के सूचो पब्ली को पांच किलो का रैशन देके असी करवड लोग को हम दे रहे हैं बोलके ये गरोसी बोल रहे है तो असी करवड लोग है पांच किलो के मजबूरी में जी रहे है बारत देश में ये तो गवाई है सरकार के तरफ सी है मेरे तरफ सी नहीं है और इस सी लावा और क्या चाहिए आपको चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका आपने अपनी राय दी मनीज जी जैसे कि 2024 काफी करीब है और अभी करनाटक का चुनाव भी होना है तो क्या लगता है आपको बदलाव होगा या फिर एक बार मोधी सरकार देखिए करनाटक परदेश के अंदर एक पड़ी लिखी जन चीज क्या है तो उसका वो कहना का इलेक्शन के मादेम से जवाब देंगे भी और आती ये बात महंगाई की तो आपके सामने पता ही है महंगाई तो बड़ी तेजी से होती जा रही है दिन पर दिन एक गरीब आदमी को और एक मिडल क्लास फैमली को क्या चाहिए और उसके स म mellusion में इलक्षन ओना ना कि किसी मंदर को ले कि एलक्षना ना कि किसी और कि सी बातों को लेकर चाहिए रहा जैया को हैinks जिकी सिक जंता के मुद्न तो में उतर दूँगा नहीं थो कोई फै nouve Safety क्या आनाज राशन ये बड़ी तही से महंगा हो रहा है इसमे इस पे कंट्रोल सरकार 12 सरकार कब लगाएगी एक आटा जिसका रेट 15 था वो 35 हो गिया जिसका दूद का रेट जो 30 से 32 था 35 था उसका रेटा 60 से 55 रपे हो गया एक गैस का सिलेंडर जो हर वेक्ति यूज करता है और हर किसी के रुस्वे में गैस यूज होता है हर अमीरों गरीब हो सब के गर म उसका रेट जो 400 साड़े 400 संक दिन था आज उसका रेट 11-12 रवेगा हो गया है कुछ सही चला था अभी कुछ दिनों से वाबला गडबड़ दीख रहा है क्या गडबड़ हो रहा है जैसे जेपी सी क्यों नहीं बनने एक डानी के मुद्दे पर सवाल एक दिबांग में आ रहा है अगर मोधी जी फ्री हैं कोई दिक्कत नहीं है तो अब आदमी को क्यों है लेख पर मोधी जीखी में कोई सवाल नहीं था पहली बार सवाल कड़ा हुग रहा और सवाल ऐसा खड़ा हो रहा कि संसद नहीं दीजा नहीं अरहा है कि मुध्री को पसक्र पहल anymore दीना काल पर. हुआ पहली बार के डिवल्टी पे सवाल खड़ा हो रहा है मोधी जी के तो आपका कहना है आप निशाना साथ रहे सरकार पर कहीं न कहीं मतलब कहीं न कहीं खोट है उनके दिल में नहीं ना खोट कह रहा हूँ ना मैंने साथ रहा हूँ एक आमा आदमी की जिग्यासा है कि आखिर ये जांच क्यों नहीं हो रही है पर सरकार जांस तो कराएं, तभी तो सर्टिफिकर्ट मिलेगा, अगर आप मेरे वपर कोई अरोब लगेगा, कि मैंने चूरी करी है, तो बहुत पोलीस जांच करेगी ना, अपकी बार बहुत होगी महिंगाई की मार अपकी बार मोधी सरकार और भीजे पीट डिय ऐक में अम्हेंगा की अमश्टी अच्य capable दिस नेतीं अधियर करीम करें पनूंता ह Freunde अउस्ट ब्रीवर्ड ज कुछ ने रहिए है घच्या जोगा बदलाव में Sony Penat तरती सब्सक्राई चारे सोब करा हो ख़र किसी का सवाल यह नहीं होता है कि 2014 में या 2019 में जो वोट दिया उस गवर्मेंट उन चीज़ों पर खरी उतर पारी नहीं उतर पारी मेरा अपसी सवाल है सभी का एकि मैं देख रहा हूं मैं शाम करेवर आता हूं यहां पर दिली रहता हूं मैं लोकल हुए का जो भी चनल है आपके चनल के माध्यम से यह सवाल है कि जितने भी रिपोर्टर है उनको अपने सवाल चेंज करने चाहिए कि जनताने जब 2004 के अंदर और 2009 के अंदर जब गोटाले हुए थे उनको देखते हुए हमने वोट दिया दूसरी गवर्मेंट को ठीक है दूसरी गवर्मेंट को हमने इसले वोट दिया है कि जिससे की विकास हो ठीक है अब आपका सवाल यह होना चाहिए कि जो नई गवर्मेंट है वो जनता के बरोसों पे खरी उतर पारी नहीं उतर पारी क्योंकि मुझे तो याद है जा हम तो स्कूल में हुआ करते थे वो स्मिति राने जी थी वो सिलेंडर के मुद्दे पे शायद चूडिया में जी थी मनमुन सिंग जी को शायद दो जार पांच में कि चार में कि सिलेंडर बढ़ गया ही है और अभी शायद कोई चूडिया मुड़ या कुछ नी भेस थी स्मिति राने जी तो अभी वो ही सरकार है जिसके मुद्दे वो थे अभी वो चुब बैटी है तो मेरा पत्रकारों से ही विदन है कि अपने सवाल चेंज करें सारे लोग मनलब आपका ये कहना है कि आज इस्मिति रानी कहा है जो इसे पहले सर पर सलंडर लेकर फिरती थी आज 11 रुपागत आपके कहना है कि आज इस्मिति रानी कहा है अपको सब्सक्राइब तिरो प्रूष्म है । वहां क्या विकास क्या होगा उन बातों पर आपकी मुद्वन चाहूं आप से फाइदा हो रहा है कि के सवास्ते में Уबै constitu नहीं है कि नहीं सब्हadamente crap2. मैं आपको अधा हूं मैं रहता हूं आजस्तान की अंदर रहने वाँ का हूं वहां का हूं jed動画 पास हूं यह ड़ू ट्यों के अंदर इक शय्ट करें कार है चरण जेवी कार बंता है वहां पर मैं किसी पाह्टि पर पर एक चरिंज भी योजना है वहां किसी को कुछ होता है तो 25 लाग का उसको पुरा कवरेज है नाजयस्तान के अंदर इंडिया में से को योजना नहीं है कहीं और जो बिल पास हुआ है राइट वहला अगर आपको कहीं भी कुछ होता है चाहिए वह अपका फुरी ओफ कोस लाज रास्तान के अंदर इंडिया में सी वहस्ता नहीं है और जिस आपकी बात कर रहे हो आप आपको से मेडिकल स्टोर जाहिए आपको सो मैसे नबबे मेडिसिन मिलेगी नी और दूसरा अगर ये चित्र मेडिसिन आपकी बात छेड़ता हूं में तो इंडिया के अंदर जन्रिक दवाई क्यों नहीं आ रही है क्यों ने प्रॉल्माइंड कर रहे हैं ये क्यों फार्मा कंपनिया डवलोप हो रह जाहिए ती क्यों क्या कारण है अगर इस तरह की पॉलिसी बना दी जाए कि जैनलिक दवाई इंप्लिमेंट हो जाए पूरे बारत के अंदर तो जो ये बिजनस कर रहे हैं उनके माध्यम से करने पे अब सारे डॉक्टर जा रहे हैं आज को विदेश में बच्चों को लेग आपका कहना है कहीं कमजोरी है यहां पर मेरा यह हैं मोधी बहुत काम कर रहा है लेकिन हम उनसे संतुष नहीं है हमें उनसे और उपक्षा है हम कनाट प्लेस में थे हमने सबसे बात की अलग अलग राय थी सबकी और आपकी क्या रहा है इसमें आप कमेंट करें कैमरामेन विकास के साथ मैं महताब कान और जस्टिस टीवी इंडिया